Hello and welcome back to Desi Education. तो आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे एक्सरसाइज 13.2। जैसा कि आपको पता है कि 13.1 में हमने मीन फाइंड किया, 13.2 में हम मोड फाइंड करने वाले हैं। और मोड फाइंड करने का फॉर्मूला क्या है वो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए। तो हमारा जो मोड होता है इसको अगर आप कहें तो हम एक सिंबल से भी डिनोट करते हैं, वो है z। यानी कहीं पे अगर आपको z लिखा हुआ दिख रहा है इसका मतलब क्या है, हमें मोड फाइंड करना है। और इसका जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका L plus under bracket F one minus F zero divide by two F one minus F zero minus F two bracket close multiplied by H। ठीक है, ये फॉर्मूला इसका फॉर्मूला होगा जो आपको इस वाली एक्सरसाइज में यूज करना है। और काफी ज्यादा इजी क्वेश्चंस आते हैं मोड के, क्योंकि मोड के क्वेश्चन में आपको किसी भी टाइप का टेबल या ऐसा कुछ ड्रॉ करने की जरूरत नहीं होती। इस क्वेश्चन में आपको क्या करना होता है, इसके अंदर आपको सिर्फ वैल्यू पुट ऑन करनी होती है और आपका आंसर बहुत क्विकली आपको मिल जाता है। यानी ये जो टॉपिक है इस चैप्टर का बहुत ज्यादा स्कोरिंग टॉपिक है, ऐसा आप कह सकते हो, क्योंकि अगर इसके क्वेश्चन आ रहे हैं तो इसमें गलती होने के चांसेस बहुत ज्यादा कम हो जाते हैं। तो क्वेश्चन को लेकर सॉल्व करते हैं, जिससे हमें आइडिया लगेगा कि किस तरीके से इसको आगे सॉल्व करना है। तो अगर एक्सरसाइज 13.2 अगर आपके पास बुक हो तो आप ओपन कर सकते हो। ये न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग जा रहे हैं हम लोग, पुरानी बुक में ये एक्सरसाइज होगी 14.2। ठीक है, तो एक्सरसाइज 13.2 में अगर हम स्टार्ट करें तो पहला क्वेश्चन जो है आपका वो क्या कहता है आपसे, वो देख लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है the following table show that the age of patient admitted in a hospital during a year. एक साल में जो पेशेंट एडमिट हुए उनकी एज का हमको टेबल दिया हुआ है। Find the mode and the mean of the data given above, compare the interpret the two measures of central tendency. ठीक है, अब हमको क्या करना है, इसका मोड और मीन दोनों फाइंड करना है यहाँ पे। तो मीन मैंने आपको पिछले चैप्टर में सिखाया हुआ है, सॉरी पिछले क्लास में सिखाया हुआ है, और मोड हम आज सीखने वाले हैं। तो अगर हम क्वेश्चन को देखें तो क्वेश्चन नंबर 1 में जो टेबल है उस टेबल को आपको खाली ड्रॉ कर लेना है कि आपकी जो क्लास है वो क्या गिवन है आपको। क्लास आपको गिवन है 5 to 15, then 15 to 25, after that 25 to 35, 35 से 45, 45 टू 55 और फाइनली 55 टू 65। ये आपकी क्लास है। और जो आपको फ्रीक्वेंसी गिवन है, फ्रीक्वेंसी क्या क्या गिवन है आपको, फ्रीक्वेंसी गिवन है 6, 11, 21, 23, 14 एंड 5। तो इस क्वेश्चन में करना क्या है, आपके पास जो फॉर्मूला है, फॉर्मूला अगर आप देखो तो z is equal to L plus under bracket F one minus F zero divide by two F one minus F zero minus F two multiplied by H, ये आपका फॉर्मूला है। ठीक है, इस फॉर्मूला के अकॉर्डिंग अगर जाओ तो यहाँ पे हमको सबसे पहले फाइंड करना होता है एफ वन। तो एफ वन क्या होता है, एफ वन का सिंपल सा मतलब है कि आपकी जो फ्रीक्वेंसी है इसमें सबसे बड़ी वैल्यू क्या है। ठीक है, एफ वन क्या होगा, ग्रेटेस्ट फ्रीक्वेंसी। ग्रेटेस्ट फ्रीक्वेंसी कौन सी है? यहाँ पे देखो six, eleven, twenty one, twenty three, fourteen और फाइव में सबसे बड़ा नंबर ट्वेंटी थ्री है, यानी ये आपका एफ वन हो जाएगा। और जैसे ही आपको एफ वन मिला आपके सारे काम आसान हो गए। एफ वन के ऊपर वाला जो नंबर है वो होगा आपका एफ जीरो और उसके बाद वाला नंबर होगा एफ टू। बस इतना ही करना है। आपने एफ वन फाइंड किया, एफ वन क्या होता है? सबसे बड़ा नंबर फ्रीक्वेंसी में जो होता है वो एफ वन होता है, उसके ऊपर वाला नंबर एफ जीरो होता है और उसके बाद वाला नंबर एफ टू होता है। इतना हो जाने के बाद आपको देखना है कि इसकी क्लास क्या है, यानी एफ वन की जो क्लास है वो ये रही थर्टी फाइव एंड फोर्टी फाइव वाली क्लास। इस क्लास की जो लोअर लिमिट है थर्टी फाइव वो आपका एल होगा, ये भी क्लियर है आपको, ठीक है। लोअर लिमिट क्या होगी आपकी? एल होगी। और एच का मतलब होता है क्लास का डिफरेंस, तो दोनों क्लास के बीच में डिफरेंस कितने का है? फिफ्टीन माइनस फाइव, यानी कि एच की वैल्यू कितनी है आपकी? टेन है। बस ये हो गया आपका काम हो गया। इतनी चीज आपको करनी है कि आपको सबसे पहले एफ वन फाइंड करना है, यानी फ्रीक्वेंसी में सबसे बड़ा नंबर वो मिल गया तो उसके ऊपर वाला एफ जीरो, उसके बाद वाला एफ टू, और जो एफ वन है उसकी लोअर लिमिट जो होती है वो एल होता है और क्लास में जो डिफरेंस है वो एच होता है। बहुत ईजिली आपको सारी वैल्यू मिल जाएगी, इनको आप पुट ऑन कर दीजिए। फॉर्मूले में अगर इन वैल्यूज को हम पुट करते हैं तो देखते हैं कि हमें क्या सोल्यूशन मिलता है। तो मोड के फॉर्मूले में रख देते हैं, एल की वैल्यू है हमारे पास thirty five plus F one की हमारे पास वैल्यू है ट्वेंटी थ्री, एफ जीरो की हमारे पास वैल्यू है twenty one, two F one यानी two times twenty three minus F zero आपका है ट्वेंटी वन और एफ टू है आपका फोर्टीन, और ब्रैकेट में आपकी वैल्यू कितनी है, एच की वैल्यू टेन, ठीक है। अब इसको फर्दर हम सॉल्व करें तो थर्टी फाइव प्लस ट्वेंटी थ्री में से आप ट्वेंटी वन को माइनस करोगे यहाँ पे तो कितना बचेगा, दो बचेगा, तो ऊपर आप टू लिख दो। नीचे आप देखो तो ट्वेंटी थ्री इंटू टू करना है, बोर्ड मास के अकॉर्डिंग ट्वेंटी थ्री को पहले टू से आप मल्टीप्लाई करोगे, आप पहले माइनस नहीं करोगे क्योंकि ब्रैकेट है, तो सबसे पहले आपको ब्रैकेट को सॉल्व करना होता है। तो ट्वेंटी थ्री टू से आपका क्या हो जाएगा, आपका हो जाएगा forty six minus twenty one minus fourteen multiplied by ten. अब इसी को अगर फर्दर लेके जाएं तो थर्टी फाइव आपका एज it is रहेगा, यहाँ पे टू पर डिवाइड में अगर आप देखो तो फोर्टी सिक्स आपका पॉजिटिव नंबर है, राइट। फोर्टी सिक्स जो है आपका वो एक पॉजिटिव नंबर है, बाकी के दो नेगेटिव नंबर। तो जैसा कि हमने हमारे फाउंडेशन क्लास में समझा था, अगर कोई दो नंबर्स का साइन सेम होता है, जैसे यहाँ पे दोनों माइनस में या दोनों प्लस में हो, तो उनको ऐड कर दिया जाता है। वही चीज़ हम यहाँ करेंगे कि यहाँ पे जो 46 है इसको तो हम एज it is लिखेंगे, लेकिन इसके बाद की जो नंबर है 21 और 14 दोनों ही सेम साइन यानी नेगेटिव नंबर है, तो दोनों को ऐड किया जाएगा। तो 4 प्लस वन यानी जो पीछे के नंबर है 4 एंड 1, इनको ऐड करके आपका हो जाएगा 5 और 1 और 2 मिला के आपका हो जाएगा 3, 35। और बीच में साइन सेम रहेगा, साइन में कोई भी चेंज नहीं आएगा। यहाँ बच्चे बहुत बार गलती करते हैं कि यहाँ देखते हैं minus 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 plus करते हैं और नीचे साइन प्लस का लगा देते हैं। वो माइनस माइनस प्लस करके नंबर्स को ऐड तो कर देते हैं बट नीचे साइन प्लस का लगा देते हैं, साइन चेंज नहीं होता बेटा। जब भी दो नंबर का साइन सेम है तो उनको ऐड किया जाएगा और साइन में कोई भी चेंज नहीं होगा, ये आपको याद रखना है। इसके साथ ब्रैकेट क्लोज करते हैं और मल्टीप्लाई में क्या आ जाएगा टेन। फर्दर हम आगे बढ़े तो हम देख सकते हैं यहाँ पे 35 प्लस डिवाइड में आ जाएगा 2 और 46 में से आप 35 माइनस करते हो तो आपको कितना मिलेगा? 5 एंड 6 टोटल आ जाएगा 11 मल्टीप्लाइड बाई 10। नेक्स्ट आपका स्टेप हो जाएगा 35 प्लस, अब 2 को 10 से मल्टीप्लाई कर दो आ जाएगा 20 बाई 11। तो अब 20 को आपको क्या करना है, 11 से डिवाइड कर देना। 11 वन ज़ा 11, नीचे आएगा 9, आप 0 लोगे तो पॉइंट लगाओगे, 11 एट ज़ा एटी एट, एटी एट आ गया। अब उसके बाद आप क्या करोगे, यहाँ पे 2 बचेगा, आप 0 लोगे, फिर 11 वन ज़ा 11, फिर 9 बचेगा, यानी 1818 रिपीट होने वाला है। तो आप यहाँ पे लिख सकते हो 35 प्लस 1.818, ऐड कर दो तो 35 में 1 ऐड होगा, कितना हो जाएगा 36, पॉइंट के पीछे क्या आ जाएगा 818, जो कि आपका z यानी मोड की वैल्यू है। ये आपका मोड निकला है। अब इसी क्वेश्चन में आपको मीन भी फाइंड करने को बोला हुआ है, तो अगर इसका मीन फाइंड करना हो तो आपको पूरा प्रोसेस करना पड़ेगा। तो मीन के केस में क्या करना है वो देख लेते हैं हम। तो इसका जो मीन है वो मैं आपको नहीं कराऊं, क्योंकि इसका जो मीन है वो आपको सॉल्व करना है और सॉल्व करके उसकी फोटो हम हमारे देसी एजुकेशन के इंस्टाग्राम पेज पर सेंड करनी है, जिससे हमें ये क्लियर हो सके कि आपको जो मीन का टॉपिक मैंने पढ़ाया था वो प्रॉपर तरीके से आया है या नहीं आया। ठीक है, अगर आप उसको सॉल्व करते हैं तो सॉल्व करके आपको क्या करना है, उसे मुझे सेंड करना है हमारे देसी एजुकेशन के इंस्टाग्राम पेज पे। मैं चेक करूंगा कि आपने मीन के कॉन्सेप्ट को सही तरह से समझा है या नहीं समझा। यानी ये आज आपका होमवर्क है। होमवर्क क्या है आपका, क्वेश्चन नंबर 1 का मीन आपको फाइंड करना है और इसको देसी एजुकेशन के इंस्टाग्राम पेज पे हमें सेंड कर देना है। ये आपको याद रखना है। ठीक है, ये आपका आज का होमवर्क है 13.2 का क्वेश्चन नंबर 1। ओके, तो फर्दर आगे बढ़ते हैं। अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 2 हमारा क्या कहता है वो देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 पे अगर जाए बेटा तो वहां लिखा हुआ है the following data gives the information on the observed life time of 225 electrical components. अलग अलग इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स हैं, उनका सम हमको दिया हुआ है 225 और उनके लिए एक लाइफ टाइम का टेबल दिया हुआ है हमको, और बोला है determine the modal life time of the component. Mode निकालना, मॉडल वर्ड से भी मतलब मोड ही होगा। ठीक है, बहुत सारी जगह पे आपको यहाँ पे मोड की जगह पे ना मॉडल वर्ड आएगा, दोनों का मतलब सेम ही समझना है आपको, दोनों जगह पे आपको जेड ही फाइंड करना। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं सर ये मॉडल क्या है, ये तो हमने कभी पढ़ा ही नहीं। मोड की ही बात हो रही है, मॉडल लाइफ टाइम मोड को ही एक अलग वे में लिखने का तरीका है। तो यहाँ अगर हम देखें तो हमारे पास जो क्लास होगी वो क्लास है हमारी 0 to 20, 20 to 40, 40 to 60, 60 to 80, 80 to 100 और फाइनली 100 टू 120। इसके बाद फ्रीक्वेंसी की बात करें तो फ्रीक्वेंसी की मैंने आपको 10, 35, 52, 61, thirty eight and twenty nine. अब आपको पता है फॉर्मूला क्या होता है मोड का, रिपीट करो मेरे साथ साथ, z is equal to L plus under bracket F one minus F zero divide by two F one minus F zero minus F two multiplied by H. ठीक है, ये काफ़ी ईजी है। अब इसमें अगर एल की वैल्यू ढूंढनी है, सबकी वैल्यू ढूंढनी है, सबसे पहला काम क्या करना है, एफ वन ढूंढना है। एफ वन क्या होता है, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी। हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी है हमारे पास 61, ये हमारा हो जाएगा एफ वन। उसके ऊपर वाला नंबर एफ जीरो, उसके बाद वाला नंबर एफ टू। और हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी की लाइन में अगर जाएं तो उसकी जो क्लास होती है उसकी लोअर लिमिट होता है हमारा एल, और सबके बीच का जो गैप है, कॉमन डिफरेंस जो है वो कितना है एच, वो हो जाएगा 20। सारी वैल्यूज मिल गई, उठा के पुट कर दो। एल की वैल्यू है हमारे पास 60, प्लस करेंगे एफ वन की वैल्यू है हमारे पास 61, एफ ज़ीरो की वैल्यू है 52, नीचे आ जाएगा two times sixty one minus fifty two minus thirty eight multiplied by twenty. अब इसको फर्दर सॉल्व करते हैं, 60 प्लस को एज it is लिखो, 61 में से आप 52 माइनस कर दो। अगर आप 61 में से 52 माइनस करोगे कितना बचेगा आपका, eight plus one nine, nine बचेगा ऊपर आपका, नीचे आ जाएगा 61 का डबल 122। अब यहाँ पे वापस आप देख सकते हो दो नंबर है, दोनों नंबर सेम साइन वाले, नेगेटिव साइन वाले हैं, तो दोनों को ऐड करना और साइन में चेंज नहीं होगा, इसलिए साइन हम क्या लगाएंगे, माइनस लगाएंगे। तो 50 प्लस 3 कितना हो गया, 80, 50 प्लस 30 80 हो गया, 80 और ये 2 और 8 मिला के भी 10 होगा, तो 90 हो जाएगा ये, 90 मल्टीप्लाइड बाई 20, ये आपका हो गया 60 plus 9 divide by 90 में से 122 में से 90 माइनस कर दो तो आपका बचेगा कितना, 32 मल्टीप्लाइड बाई 20। फर्दर इसको सॉल्व करते हैं थोड़ा सा, जो चीज़ें कट सकती हैं उनको काट दिया जाए, है ना। नाइन बाई थर्टी टू है तो यहाँ पे टू के टेबल में टेन टाइम में आ जाएगा और ये आ जाएगा सिक्सटीन टाइम में। फिर इसका हाफ करोगे तो एट आ जाएगा, इसका हाफ करोगे तो फाइव आ जाएगा, फर्दर नहीं कटेगा। तो nine by eight multiplied by five, तो आप यहाँ लिख सकते हो sixty plus nine five ज़ा forty five divide by eight. तो यहाँ फोर्टी फाइव को एट से डिवाइड कर देते हैं, एट फाइव ज़ा फोर्टी, नीचे आ जाएगा फाइव, जीरो आएगा, पॉइंट ले लोगे, एट फाइव ज़ा फोर्टी, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, नीचे आया टू, फिर जीरो ले लोगे, एट टू ज़ा सिक्सटीन, ठीक है। फर्दर आगे जाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन कर लेते हैं थोड़ा सा, हो गया I think खत्म हो जाएगा यहाँ पे ये फोर बचेगा नीचे, जीरो लोगे, एट फाइव ज़ा फोर्टी, खत्म हो गया ये। देखो आपका आंसर मिल गया five point six two five. यहाँ आप लिखोगे sixty plus five point six two five, यहाँ पे पॉइंट वाला कोई नंबर है नहीं तो डायरेक्टली आपको सिक्सटी को फाइव में ऐड कर देना बस, तो क्या हो जाएगा sixty five point six two five, और ये आपका मोड का आंसर हो गया। इजी क्वेश्चन है, ठीक है। अब चलते हैं हमारे तीसरे क्वेश्चन की तरफ।
तीसरा क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर थ्री को अगर हम देखें, क्वेश्चन नंबर थ्री हमसे क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है the following data gives the distribution of the total monthly household expenditure of 200 families of a village. Find the modal monthly expenditure of the family, also find the mean monthly expenditure. तो क्वेश्चन नंबर थ्री भी यहाँ पे मोड और मीन दोनों फाइंड करने को कह रहा है हमें, ठीक है। और बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं कि क्वेश्चन पढ़ते नहीं है। जैसे ये एक्सरसाइज होगी ना, जब आप सॉल्व करने जाओगे तो बहुत सारे बच्चे क्या गलती करेंगे, क्वेश्चन को पढ़ेंगे नहीं, उनको लग रहा है कि हाँ थर्टीन पॉइंट टू एक्सरसाइज है, मोड फाइंड करना हो तो सिर्फ मोड फाइंड करेंगे। नहीं बेटा, आपको पढ़ना है कि क्वेश्चन में क्या पूछा हुआ है। क्वेश्चन में मोड के साथ मीन भी पूछा हुआ है, तो आपको साथ साथ मीन भी फाइंड करना होगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थ्री में अगर हम चले तो यहाँ पे हमारे पास जो क्लास है वो क्या गिवन है, क्लास गिवन है हमारे पास वन थाउजेंड से फिफ्टीन हंड्रेड, फिफ्टीन हंड्रेड से टू थाउजेंड, टू थाउजेंड से two thousand five hundred, two thousand five hundred से थ्री थाउजेंड, टिल कहाँ तक जाना हमें, फाइव थाउजेंड तक जाना है। थ्री थाउजेंड से three thousand five hundred, three thousand five hundred से आपका हो जाएगा ये फोर थाउजेंड, फोर थाउजेंड से ये हो जाएगा फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड और फाइनली फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड से हो जाएगा फाइव थाउजेंड, फाइव थाउजेंड तक ही जाना था। अब अगर हम इसकी फ्रीक्वेंसीज को देखें तो फ्रीक्वेंसी हमारे पास क्या गिवन है, twenty four, forty, thirty three, twenty eight, thirty, twenty two, sixteen and seven, ये आपकी फ्रीक्वेंसी गिवन है। फॉर्मूला सबको पता है तो फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हम जा सकते हैं, ये लाइन बनाने की जरूरत नहीं है। चलो फॉर्मूला हमारे पास z is equal to L plus under bracket, bracket काफ़ी दूर बन गया, मिटा देते हैं, under bracket F one minus F zero divide by two F one minus F zero minus F two multiplied by H. चलो यहाँ पे सबसे बड़ी वैल्यू अगर हम ढूंढने जाएँ तो वो है फोर्टी, राइट, फोर्टी है तो ये हमारा एफ वन होगा, इसके ऊपर वाला होगा एफ ज़ीरो, इसके बाद वाला होगा एफ टू और इसकी लोअर लिमिट फिफ्टीन हंड्रेड हो जाएगा हमारा एल, और इनके बीच में जो गैप है, गैप है हमारा एच पाँच सौ का, तो एच हो जाएगा फाइव हंड्रेड, ठीक है। वैल्यू उठा के रख देनी है, एल की वैल्यू आप रखोगे फिफ्टीन हंड्रेड प्लस करोगे आप एफ वन की वैल्यू है फोर्टी माइनस एफ ज़ीरो है ट्वेंटी फोर, नीचे आ जाएगा two times forty minus twenty four minus thirty three multiplied by H जो है आपका वो है फाइव हंड्रेड। फोर्टी में से ट्वेंटी फोर आप माइनस करोगे बचेगा आपका कितना, सिक्सटीन, राइट, सिक्सटीन और नीचे फोर्टी टू आ जाएगा एटी। अब वापस यहाँ पे सेम सिनेरियो की दोनों नंबर माइनस है तो साइन माइनस का ही रहेगा, और अब इन दोनों को आपको ऐड कर देना है, तो टू प्लस थ्री आपका हो जाएगा फाइव और फोर प्लस थ्री आपका हो जाएगा seven fifty seven multiplied by five hundred.
सिक्सटीन के डिवाइड में आप एटी में से फिफ्टी सेवन आपको माइनस करना है। एटी में से आप फिफ्टी सेवन माइनस करोगे तो बचेगा ट्वेंटी थ्री, ठीक है। ये आ गया आपका ट्वेंटी थ्री, मल्टीप्लाई करोगे आप फाइव हंड्रेड से इसको, तो ये हो जाएगा fifteen hundred plus sixteen multiplied by five hundred divide by twenty three. तो यहाँ पे मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि इन दो जीरो को काउंट मत करो, सिक्सटीन को खाली फाइव से मल्टीप्लाई करो। सिक्सटीन फाइव कितना होगा वो देखो, सिक्सटीन फाइव आपका होगा एटी, तो एटी को ट्वेंटी थ्री से डिवाइड करने का ट्राई करो। तो ट्वेंटी थ्री के टेबल में अगर हम तीन बार जाए, थ्री टाइम्स, तो ये हो जाएगा सिक्सटी नाइन, यहाँ बचेगा आपका इलेवन, फिर आप जीरो लोगे तो यहाँ आएगा पॉइंट। फिर ट्वेंटी थ्री के टेबल में अगर हम फाइव टाइम जाते हैं तो टू थर्टी का हाफ हो जाता है वन वन फाइव, तो नहीं होगा, फोर टाइम जा सकते हैं। फोर टाइम जाएंगे तो ये हो जाएगा seventy two, seventy two, ninety two, ninety two हो जाएगा आपका। नाइन्टी टू है तो नाइन्टी टू को भी अगर हम कट करें यहाँ से twenty three ninety two minus करोगे कितना बचेगा, यहाँ बचेगा आपका एटीन, फिर ज़ीरो लो, एटीन के बाद आप वापस ज़ीरो ले लो, ट्वेंटी थ्री कितना होगा अभी, ट्वेंटी थ्री को हम कर लेते हैं seven time, eight time, eight time कर लेते हैं, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, पावर में टू, एट टू ज़ा sixteen plus one eighty four ज़्यादा हो जाएगा, यानी सेवन टाइम में आ जाएगा। थ्री पॉइंट फोर सेवन आप ले सकते हो, right. Three point four seven ले लिया हमने। फर्दर डिवाइड करना है तो यहाँ बीच में एक लाइन आ रही है वाइट कलर की, क्योंकि पेज चेंज हुआ है, ठीक है। तुम सेवन टाइम लेते हैं, सेवन टाइम में कितना आएगा वो देख लेते हैं। तो सेवन टाइम में आपका ये हो जाएगा सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, पावर में आएगा टू, सेवन टू ज़ा fourteen plus one, one sixty one, तो यहाँ आएगा आपका one sixty one seven time में। बचेगा कितना आपका नाइनटीन बचेगा। फिर आप ज़ीरो लोगे, इस बार आप एट टाइम जा सकते हो, एट टाइम में आपका कितना आएगा इस बार वन एटी फोर, जैसा कि हमको याद है यहाँ पे सिक्स आएगा, ज़ीरो लोगे, फिर टू टाइम जा सकते हो, काफ़ी लंबा चला जाएगा, तो इतना बहुत हो गया three point four seven eight two, इसको ले लो आप, ठीक है। और अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा ध्यान देना है कि हमने क्या किया था, फिफ्टीन हंड्रेड को एज it is रखा और यहाँ पे हमने सिक्सटी फाइव को सिर्फ फाइव से मल्टीप्लाई किया था, दोनों जीरो से मल्टीप्लाई नहीं किया था। तो आपका जो भी आंसर है ना उसमें पॉइंट को दो बार पीछे ले जाओ, यानी ये हो जाएगा आपका three forty seven point eight two और ऐड कर दो। तो इससे क्या होता है कि नंबर बड़ा नहीं होता और डिवाइड आप इजीली कर पाते हो। वैसे आप वैसे भी करोगे तो कोई इशू नहीं है, सिक्सटीन फाइव आपका एट थाउजेंड कुछ आएगा, एट थाउजेंड को भी आप करोगे आंसर वही आने वाला है। तो आपको जैसे प्रेफरेबल लगे, मुझे ऐसे प्रेफरेबल लगता है, आपको अपना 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 मेथड हो सकता है। तो आप ऐड करोगे तो हो जाएगा eighteen hundred forty seven point eighty two, ये आपका क्या आ गया, मोड की वैल्यू आ गई, ठीक है। अब इसी पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए जैसे कि इसमें मीन फाइंड करना है तो वो आपका होमवर्क है, आपको याद रखना है। यानी एक नेक्स्ट होमवर्क आपको मिल गया, होमवर्क नंबर टू, जो कि आपका क्वेश्चन नंबर थ्री का मीन फाइंड करना है आप, ठीक है। ये आपका क्वेश्चन नंबर होमवर्क नंबर टू हो गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री का मीन भी आपको ही फाइंड करना है और जितने भी आप फाइंड करो इन सबको आपको क्या करना है, हमारे Instagram page at the rate Desi Education पर हमें भेज देना है, जिससे हम आपको होमवर्क चेक कर सकें कि आपने सही तरीके से किया है या नहीं किया। और कॉपी मत करना, खुद से करने का ट्राई करना, मिस्टेक होगी तो मैं हेल्प करूँगा। ओके, चलो अब आगे बढ़ते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर अगर हम देखें तो उसमें लिखा हुआ है the following distribution gives the state wise teacher student ratio in the higher secondary schools. Find the mode and mean of this data, interpret the two measures. वापस से मीन आ गया, होमवर्क मिलेगा। चलो क्वेश्चन नंबर फोर में अगर हम देखें तो क्लास जो है हमारी, क्लास हमें गिवन है फिफ्टीन से ट्वेंटी, ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव से थर्टी, थर्टी से थर्टी फाइव, थर्टी फाइव से फोर्टी, फोर्टी से फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव से फिफ्टी और फाइनली फिफ्टी से फिफ्टी फाइव। ठीक है, इसकी अगर हम फ्रीक्वेंसीज की बात करें तो फ्रीक्वेंसी हमारे पास क्या है, वो है three, eight, nine, ten, three, zero, zero, two. ठीक है, ये हो गया हमारे पास। अब इसमें हमको क्या निकालना है, z निकालना है पहले तो मोड निकालना है। तो z का फॉर्मूला क्या होता है, L plus under bracket F one minus F zero divide by two F one minus F zero minus F two multiplied by H. ऐसे फटाफट आप भी बोल रहे होगे शायद तक, क्योंकि याद हो गया होगा, अगर नहीं याद हुआ तो याद कर लो। अब सबसे पहले हम ढूंढते हैं इसमें एफ वन, सबसे बड़ी वाली हमको दिख रही है टेन है, ये हमारा एफ वन होगा। इसके ऊपर वाला हमारा हो जाएगा एफ जीरो, इसके बाद वाला हो जाएगा हमारा एफ टू। लोअर लिमिट जो हमें पता है ये होगी हमारी एल, और गैप कितने कितने का, फाइव फाइव का गैप है, यानी एच हमारा कितना होगा, फाइव होगा। सारी वैल्यूज हमारे पास हैं, उठा के रख देते हैं। एल की वैल्यू हो जाएगी थर्टी प्लस एफ वन जो है हमारा वो है टेन, एफ ज़ीरो है नाइन, नीचे two times ten minus F zero nine और एफ टू आपका कितना है थ्री, एच की वैल्यू है five. Thirty plus ten minus one आपका हो जाएगा, टेन माइनस नाइन हो जाएगा वन, टू टेन ज़ा ट्वेंटी, ये दोनों नंबर माइनस में है, माइनस में तो नीचे साइन माइनस का ही रहेगा और ऐड हो जाएंगे नाइन प्लस थ्री हो जाएगा आपका ट्वेल्व इंटू फाइव, ये हो जाएगा thirty plus one upon twenty minus twelve हो जाएगा एट इंटू फाइव, यानी जो फाइव है वो ऊपर वाले वन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका thirty plus five into one आपका five divide by eight, five को एट से डिवाइड करना है, जीरो लोगे पॉइंट लोगे, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, नीचे आया टू, जीरो लोगे, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन आ गया, नीचे आप लिख दोगे फोर, जीरो लोगे, एट फाइव ज़ा फोर्टी, पॉइंट में आ गया आपका thirty plus point six two five. ठीक है, इतना हो गया, ऐड कर दो कितना आ जाएगा thirty point six two five. काफ़ी हलवा सा क्वेश्चन, और इसका मीन ना मैं आपको करा देता हूँ। ठीक है, दो क्वेश्चन आपने की, एक मैं कर लेता हूँ, सारा बोर्ड बोझ जो है आपके ऊपर नहीं डालना। ठीक है, तो इसका जो मीन है वो मैं कर लेता हूँ फटाफट, इसका भी मीन निकाल लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर का हमको क्या निकालना है, मीन। तो यहाँ लिख देते हैं हम क्वेश्चन नंबर फोर का मीन निकाल रहे हैं हम। तो डेटा क्या है हमारे पास, क्लास गिवन है फिफ्टीन से ट्वेंटी, ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव से थर्टी, थर्टी से थर्टी फाइव, थर्टी फाइव से फोर्टी, फोर्टी से फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव से फिफ्टी और फाइनली फिफ्टी से फिफ्टी फाइव। फ्रीक्वेंसी की अगर हम बात करें, फ्रीक्वेंसी हमारे पास है three, eight, nine, ten, three, zero, zero, two. अब इस बार तो हमको क्या निकालना पड़ेगा, एक्स आई निकालना पड़ेगा, क्योंकि हम बात कर रहे हैं मीन की। एक्स आई में पता है क्या होता है, आप दोनों को जोड़ दो, फिफ्टीन और ट्वेंटी को जोड़ दो और जोड़ के फिर उसका हाफ करो, तो ट्वेंटी प्लस फिफ्टीन आपका होगा थर्टी फाइव, थर्टी फाइव का हाफ होगा आपका seventeen point five, right, seventeen point five. अब इसमें पाँच पाँच बढ़ाते जाओ, ऐसे भी कर सकते हो और इधर से बढ़ा सकते हो, पाँच पाँच बढ़ाते जाते हैं, ये आ जाएगा आपका ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव, ये आ जाएगा आपका twenty seven point five, thirty two point five, thirty seven point five, forty two point five, forty seven point five और फाइनली आपका फिफ्टी टू पॉइंट फाइव। ठीक है, ये आ गई आपकी एक्स आई की वैल्यू। कितनी वैल्यूज है, दो, दो चार, दो छः, दो आठ वैल्यूज हैं। अब यहाँ आपको डिसाइड करना है कि कौन सी वाली वैल्यू को आपको ए मानना है, क्योंकि देखो ऊपर से दो, नीचे से दो छोड़ा, फिर ऊपर से एक छोड़ो, नीचे से एक छोड़ो, तो फिर यहाँ पे बीच में दो वैल्यूज बचती थर्टी की लाइन में, एक थर्टी टू वाली, एक थर्टी सेवन वाली। अब आपको डिसाइड करना है दोनों में से एक इसको मानना है। ठीक है, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि हम थर्टी टू को मान लेते हैं। ठीक है, मैं इसको ए मान लेता हूँ थर्टी टू, तो मैं इसको मान लेता हूँ ए। अब हमको क्या निकालना है, यू आई। तो यू आई हमको पता है इसके सामने वाला क्या हो जाएगा, ज़ीरो, ऊपर minus one, minus two, minus three, नीचे आ जाएगा वन, टू, थ्री, फोर। अब फाइनली हमको क्या निकालना है, एफ आई यू आई। तो एफ आई यू आई के लिए आप देख सकते हो थ्री को मल्टीप्लाई करना है थ्री से, थ्री थ्री ज़ा नाइन, एट को मल्टीप्लाई करना है टू से, एट टू ज़ा सिक्सटीन, नाइन को मल्टीप्लाई करना है वन से, नाइन वन ज़ा नाइन, टेन को मल्टीप्लाई करना है ज़ीरो से, वो तो हो जाएगा ज़ीरो, थ्री को वन से करना है थ्री आ जाएगा, ज़ीरो को टू से करोगे ज़ीरो आ जाएगा, ज़ीरो को थ्री से करोगे ज़ीरो आ जाएगा, टू फोर ज़ा एट आ जाएगा। बड़ा अटपटा सा लग रहा है क्या, ज़ीरो ज़ीरो आ रहे हैं यहाँ पे। अब यहाँ पे देखो, आ, इसको टोटल कर लेते हैं पहले, तो इनका टोटल कितना हो जाएगा, नाइन नाइन एटीन, एटीन और सिक्सटीन आपको जोड़ना है, तो एटीन का डबल कितना होगा, थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स में टू माइनस करो तो थर्टी फोर, और यहाँ पे एट प्लस थ्री, आठ नौ दस ग्यारह, इलेवन, राइट। थर्टी थ्री में से इलेवन माइनस करो तो वन यहाँ से जाएगा, तो यहाँ बचेगा थ्री, यहाँ बचेगा twenty three, right, twenty three बचेगा, माइनस ट्वेंटी थ्री आ गया आपका। अब आप लिख देते हो ये sigma F I U I आ गया आपका minus twenty three. F I का सम कितना हो रहा है, तो ये देख सकते हो आप टेन, राइट, टेन हो गया, तीन तीन छः सात आठ और आठ सोलह, सोलह और दस छब्बीस, छब्बीस और नौ, twenty six and nine. Twenty six में अगर फाइव जोड़ेंगे तो फोर जोड़ेंगे थर्टी, थर्टी फाइव हो जाएगा ये। तो सिग्मा एफ आई आपका कितना है, थर्टी फाइव, ये भी हमारे पास है। चलो अब हमारे पास दोनों वैल्यूज है, तो हमको सिंपली क्या करना है, निकालना ही तो है वैल्यू, फटाफट निकाल देते हैं। और कुछ रह गया क्या, एफ आई यू आ गया, ये आ गया, ये आ गया, ए आ गया, आ, और क्या बाकी रहा, फॉर्मूला लिख लेते हैं। चलो यू आई का पहले, X bar is equal to A plus sigma F I U I divide by sigma F I multiply by H. H तो हमको यहाँ से दिख ही रहा है पाँच है ना, तो उसमें सोचने की बात नहीं है। ए हमने कितना कंसिडर किया था, ए हमने कंसिडर किया थर्टी टू पॉइंट फाइव को, तो हम लिख लेते thirty two point five. Sigma F I U I हमारा आया है माइनस ट्वेंटी थ्री, ब्रैकेट में लिख दो माइनस ट्वेंटी थ्री। ये चीज़ याद रखना, जब भी नंबर माइनस में हो उसको ब्रैकेट में लिखो। एफ आई कितना होगा आपका थर्टी फाइव और एच आपका हो जाएगा फाइव, तो फाइव से थर्टी फाइव कट रहा है, फाइव वन ज़ा फाइव, इसको आप काटोगे तो कितना आएगा सेवन ज़ा, है ना, सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव। ये आपका हो गया thirty two point five plus into minus करना है आपको, है ना, प्लस माइनस हमको पता है क्या होता है, प्लस ब्रैकेट का मतलब मल्टीप्लाई और माइनस, प्लस माइनस होता है माइनस। यहाँ आ जाएगा आपका twenty three divide by seven, twenty three को सेवन से डिवाइड करना है, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, नीचे आएगा two zero point seven two ज़ा फोर्टीन, नीचे आएगा सिक्स जीरो सेवन एट ज़ा फिफ्टी सिक्स, नीचे आएगा फोर जीरो सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, फिर आएगा फाइव जीरो सेवन सेवन ज़ा फोर्टीन, बहुत आगे चला जाएगा, इतने पे छोड़ देते हैं। ये हो जाएगा आपका thirty two point five minus three point two eight five. अब इसको माइनस कैसे करोगे, ये मैंने फाउंडेशन वाली वीडियो में सिखाया है, यहाँ पे भी देख लो। थर्टी टू पॉइंट फाइव, यहाँ पे डेसिमल का कितने नंबर है तीन, तो यहाँ पे डेसिमल का कितने होने चाहिए तीन, तो दो जीरो लगा देते हैं, थ्री पॉइंट टू एट फाइव। अब देखो यहाँ पे जीरो में से माइनस होगा नहीं, यहाँ भी नहीं होगा, यहाँ नहीं होगा, तो इसको ऐसा करते हैं फाइव को फोर बनाते हैं, इसको बनाते हैं नाइन, इसको बनाते हैं टेन, टेन में से फाइव क्या बचेगा फाइव, नाइन में से एट क्या बचेगा वन, फोर में से टू क्या बचेगा टू पॉइंट टू में से थ्री नहीं जाएगा, तो इसको बनाते हैं टू, इसको बनाते हैं ट्वेल्व, ट्वेल्व में से थ्री जाएगा बचेगा नाइन और ये आ जाएगा टू। फाइनल आंसर आपका आ गया twenty nine point two one five. तो ये आपका क्या आ गया मीन। दोनों वैल्यूज मिल गई, मीन भी मिल गया है, मोड भी मिल गया। तो इस तरीके से जो पहले के दो क्वेश्चन थे उनके मीन आपको फाइंड करने हैं और हमें हमारे देसी एजुकेशन के इंस्टाग्राम पेज पे भेज देने हैं। तो चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, जो है पूरे पचास पैसों के लिए। तो अगला सवाल है हमारा, the given distribution shows the number of run scored by some top batsman of the world in one day international cricket. चलो क्रिकेट की बात है, क्रिकेट पसंद है मुझे, बहुत पसंद है। चलो क्लास की बात करें तो क्लास हमारी यहाँ पे थोड़ी बड़ी होगी क्योंकि क्रिकेट के रन है तो ज़्यादा से ज़्यादा रन बनाए सबने। थ्री थाउजेंड से फोर थाउजेंड, फोर थाउजेंड से फाइव थाउजेंड, कहाँ तक जाना है हमको इलेवन थाउजेंड तक। सचिन का स्कोर नहीं आएगा इसमें, सचिन तो एटीन थाउजेंड बना दिए। फाइव थाउजेंड से सिक्स थाउजेंड, सिक्स थाउजेंड से सेवन थाउजेंड, सेवन से एट थाउज़ेंड, एट थाउज़ेंड से नाइन थाउज़ेंड, नाइन थाउज़ेंड से हो जाएगा आपका टेन थाउज़ेंड और फाइनली टेन थाउज़ेंड से इलेवन थाउज़ेंड, है ना, इलेवन थाउज़ेंड तक। ओके, अब इसकी फ्रीक्वेंसी क्या है? फ्रीक्वेंसी गिवन है हमको four, eighteen, nine, seven, six, three, one, one. Okay, तो अब इसका हमको क्या फाइंड करने को बोला है? Find the mode of the data, सिर्फ मोड फाइंड करना है। तो मोड फटाफट कर लेते हैं हम। Z is equal to L plus under bracket F one minus F zero divide by two F one minus F zero minus F two multiplied by H. L और एच सब कुछ फाइंड करना है। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि ये जो 18 है ये हमारा एफ वन होगा, इसके ऊपर वाला एफ ज़ीरो होगा, इसके बाद वाला एफ टू होगा, फोर थाउजेंड हमारा एल हो जाएगा और गैप जो हमारा वो एच यानी कि थाउजेंड का होगा। ठीक है, फटाफट वैल्यू पुट कर देते हैं यहाँ पे। एल की वैल्यू है हमारी फोर थाउजेंड, एफ वन है हमारा एटीन, एफ ज़ीरो है फोर, नीचे two times eighteen minus four minus F two है नाइन, मल्टीप्लाई बाय एच आपका जो है वो थाउजेंड। ये हो जाएगा फोर थाउजेंड प्लस एटीन में से फोर जाएगा बचेगा फोर्टीन, एटीन टू से आपका हो जाएगा thirty six minus four minus nine multiplied by one thousand. Next अगर हम जाए तो फोर थाउजेंड यहाँ पे आ गया, इधर आ गया फोर्टीन, थर्टी सिक्स में से माइनस कितना करना है यहाँ पे, दोनों नंबर आपको पता है कि सेम साइन वाले होंगे तो साइन सेम आएगा, फोर और नाइन ऐड हो जाएंगे, हो जाएगा thirteen into one thousand. Four thousand plus fourteen divide में माइनस कर दो थर्टी सिक्स में थर्टीन, सिक्स में से थ्री माइनस करोगे थ्री बचेगा, सिक्स में थ्री में से वन माइनस करोगे टू बचेगा, ट्वेंटी थ्री इंटू में आ गया वन थाउजेंड, यानी ये हो जाएगा आपका four thousand plus fourteen thousand divide by twenty three. तो फोर्टीन थाउजेंड को आपको डिवाइड करना है ट्वेंटी थ्री से, तो यहाँ कर लेते हैं fourteen thousand divide by twenty three. Twenty three के टेबल के अकॉर्डिंग चाहे तो ट्वेंटी थ्री के टेबल में अगर हम फाइव टाइम में वन वन फाइव आएगा, सिक्स टाइम जा सकते हैं, ठीक है, सिक्स टाइम जाते हैं। तो हम कर लेते हैं यहाँ पे साइड में भी और यहाँ कर लेते हैं ट्वेंटी थ्री इंटू सिक्स, कहाँ से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ देखो मेरे को, सिक्स सिक्स थ्री ज़ा एटीन, सिक्स टू ज़ा twelve plus one thirteen, one thirty eight, बहुत सही, वन थर्टी एट, टू आया, नीचे एक ज़ीरो ले लेते हैं तो नंबर बनेगा नहीं, एक और ज़ीरो लेना पड़ेगा तो यहाँ पे भी क्या लेना पड़ेगा ज़ीरो। ये वाली मिस्टेक भी बहुत सारे बच्चे करते हैं कि वो क्या करेंगे, आ, बताता हूँ, ये मैंने बहुत जगह पे देखा है बच्चों को करते हुए कि यहाँ पे दो बार ज़ीरो नीचे उतारना था ना, तो देखो इसमें बहुत बड़ी गलती क्या करते हैं सब लोग कि जैसे कि ये वन थर्टी एट माइनस हुआ टू आया तो ये ज़ीरो नीचे उतारा, राइट, अब ये ज़ीरो नीचे उतारा तो ट्वेंटी तो अभी भी ट्वेंटी थ्री से छोटा है, तो इसके लिए क्या करना पड़ता है, एक और ज़ीरो नीचे उतारना पड़ता है। तो बच्चे ज़ीरो तो नीचे उतारते हैं बट यहाँ ज़ीरो लगाना भूल जाते हैं। तो ये आपको याद रखना है कि जब पहला ज़ीरो आपने उतारा तो चलेगा क्योंकि वो आपकी प्रोसेस है, बट उसके अलावा एक्स्ट्रा ज़ीरो जब आप उतार रहे हो ना तो आपको ऊपर ज़ीरो देना पड़ता है।
वो बच्चे भूल जाते हैं, तो वो करना होता है, वो याद रखना कि यहाँ पे 60 आएगा, ठीक है। अब करते हैं 23 को कितनी बार कर सकते हैं, 8 टाइम कर सकते हैं। एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर का फोर, पावर में आएगा टू, एट टू ज़ा sixteen plus two eighteen, one eighty four है ना, हाँ वन एटी फोर आ जाएगा। नहीं 8 टाइम में आपका आ गया 184, बचेगा कितना, 16 बचेगा। जीरो लोगे तो यहाँ मैंने पॉइंट दे दिया क्या, सॉरी हाँ मैंने पॉइंट क्यों दे दिया, मैंने दो ज़ीरो उतारे ना, ज़ीरो देना, हाँ देखो यहाँ मेरे से भी आपको बता रहा था, मैंने गलती कर दी, तो दो ज़ीरो उतारे तो ये आ गया तो एट सिक्स ज़ीरो एट आया। अब पॉइंट लगाना है क्योंकि अब ज़ीरो लिया हमने, तो पॉइंट लगाने के बाद कितना आएगा वो देखते हैं। One sixty divide by twenty three, six time में वन थर्टी एट आया था, सेवन टाइम में ट्राई कर लेते हैं। Twenty three into seven, seven three ज़ा ट्वेंटी वन, पावर में टू, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, वन सिक्सटी वन आ जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। सिक्स टाइम जा सकते हैं, सिक्स टाइम जाते हैं, सिक्स टाइम में जाएगा वापस से वन थर्टी एट, यानी बचेगा ट्वेंटी टू, फिर जीरो ले लो तो नाइन टाइम जा सकते हो, बस इतना बहुत हो गया, six zero eight point six nine है ना, इतना बहुत हो जाएगा, तो six zero eight point six nine. चलो इसको ले लेते हैं और फटाफट से हमारा क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। तो फाइनल आंसर हमारा क्या बन रहा है, is equal to four thousand plus six zero eight point six nine. Add कर दोगे तो हो जाएगा four six zero eight point six nine, और ये आपका आंसर आ गया किसका, मोड का। अब चलते हैं हमारे आखिरी क्वेश्चन, जो हमारे एक्सरसाइज का फाइनल क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 6, और इसको सॉल्व करने के बाद एक्सरसाइज खत्म, आप अपने अपने घर जा सकते हो, आप अपने घर पे ही हो। चलो, a student noted the number of cars passing through a spot on a road for 100 periods each of 3 minutes and summarize in the table given below. Find the mode of the data. इस डेटा का अभी हमको क्या करना है, सिर्फ मोड फाइंड करना है, तो फटाफट ही क्वेश्चन कर लेते हैं। क्लास क्या गिवन है वो देख लेते हैं। क्लास गिवन है 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40, 40 से हो जाएगा 50, 50 से होगा ये 60, 60 टू 70 और फाइनली 70 टू 80, 80 तक ही है ना, हाँ। चलो फिर फ्रीक्वेंसी देखते हैं। फ्रीक्वेंसी हमारी कितनी है, 7, 14, 13, 12, 20, 11, 15 और फाइनली 8। चलो अब इसमें हमको क्या करना है, सबसे बड़ी फ्रीक्वेंसी कौन सी होगी, सबसे बड़ी फ्रीक्वेंसी 20 है, तो ये हमारा एफ वन, इसके ऊपर वाला एफ ज़ीरो, इसके नीचे वाला एफ टू, ये तो अभी तक याद हो गया आपको, है ना। और ये हमारी लोअर लिमिट हो जाएगी 40, और एच हमको दिख रहा है क्लियरली कि एफ कितने का है, 10 का है। फॉर्मूला लगा दो फटाफट, z is equal to L plus under bracket F one minus F zero divide by two times F one minus F zero minus F two multiplied by H. चलो एल की वैल्यू है हमारी 40, एफ़ वन है हमारा ट्वेंटी, एफ़ ज़ीरो है ट्वेल्व, टू टाइम्स एफ़ वन यानी two times twenty, F zero है ट्वेल्व और एफ़ टू है आपका इलेवन, मल्टीप्लाइड बाई एच कितना है आपका टेन, फोर्टी प्लस ट्वेंटी में से ट्वेल्व माइनस के आपका आ जाएगा एट, ट्वेंटी टू से यहाँ पे आ जाएगा फोर्टी। और यहाँ पे ये दोनों नंबर अगर आप ध्यान से देखो तो दोनों के दोनों नंबर कैसे हैं, सेम साइन वाले, दोनों नेगेटिव नंबर है, साइन सेम रहेगा, नेगेटिव रहेगा, और ट्वेल्व और इलेवन ऐड हो जाएँगे। Two plus one three, one plus one two, twenty three हो जाएगा, multiplied by ten. Forty plus ऊपर एट एज it is रखो, यहाँ माइनस करोगे बचेगा सेवनटीन इंटू में टेन। सेम चीज़ यहाँ पे भी वही करनी है, इस फोर्टी को छेड़ना नहीं है, इधर वाले को सॉल्व करना है। एटी इंटू टेन हो जाएगा आपका एटी डिवाइड बाई सेवनटीन, तो एटी को डिवाइड करना है सेवनटीन से, सेवनटीन फाइव से एटी फाइव होता है, यानी सेवनटीन फोर से जाना पड़ेगा, तो सेवनटीन इंटू फोर करो, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, पावर में आया टू, फोर वन ज़ा फोर, टू सिक्सटी एट आ जाएगा, सिक्सटी एट आया नहीं, यहाँ क्या बचेगा ट्वेल्व, जीरो लोगे तो पॉइंट देना पड़ेगा। अब सेवनटीन फाइव ज़ा एटी फाइव होता है, सिक्स टाइम जा के देखते हैं, seventeen into seven, seven time seven seven ज़ा फोर्टी नाइन का नाइन, पावर में फोर, सेवन सेवन ज़ा फोर, सेवन सेवन ज़ा सेवन प्लस फोर इलेवन, वाह काफ़ी एक्यूरेट, सेवन वन वन नाइन, यहाँ पे आया वन, जीरो लोगे होगा नहीं, एक और जीरो लेना पड़ेगा तो यहाँ भी जीरो लेना पड़ेगा, और यहाँ पे आप कितना कर सकते हो, सेवनटीन फाइव ज़ा सिक्स ज़ा कितना होगा, ज़्यादा हो जाएगा, सेवनटीन फाइव ज़ा एटी फाइव होता है, यहाँ आ जाएगा एटी फाइव। फर्दर आगे जाने की जरूरत नहीं, फोर पॉइंट सेवन जीरो फाइव इतना आ गया तो इतने से काम चल जाएगा हमारा, है ना। तीन डिजिट तक आ जाना, फिर आगे सॉल्व करने की जरूरत नहीं आपको, ये याद रखना आप कि बेटा तीन डिजिट हो गया बहुत हो जाता है डिजिट। Forty plus four point seven zero five, तो फाइनल आंसर आपका हो गया forty four point seven zero five. ये आ गई आपकी मोड की वैल्यू। और इसी के साथ हमारी एक्सरसाइज 13.2 भी खत्म होती है। अगले वीडियो में मिलेंगे एक्सरसाइज 13.3 के साथ, जहां पर हम फाइंड करेंगे मीडियन, जिसके साथ हमारे ये चैप्टर खत्म होगा। I hope video आपको पसंद आया हो, अच्छा लगा हो तो दोस्तों के साथ शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय हिंद।